इस्राइल पर एक नई मुसिब़ टूट पड़ी है इस्राइल के साथ वही होने जा रहा है जिसका उसे डर था क्योंकि एरान से एक ऐसी खबर आई जिसने अमेरिका तक को डरा दिया है बहुत डरा दिया है इरान ने एक ऐसा कदम उठाया जिसे लेकर गाजा के युद्ध का फैसला पलट तो इस्रेल ऐसे काउंटर करेगा इस्रेल को यकीन हो गया है कि इरान ने एटम बंप बना लिया है अब उसके पास खुद को बचाने के लिए यही मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये है इस्रेल का Aero Missile Defense System ये हमेशा तभी एक्टिव होता है जब इस्रेल पर लोंग रेंच मिसाइल से हमला होता है Aero System ने इस्रेल को यमन से फाइर की गई बेलेस्टिक मिसाइल से बचाया लेकिन ठैकिन यह ये सिस्टम अब इरान के अचमभम से बचा पाएगा क्योंकि एरान को लेकर खबर बहुत खतरनाक है और इसका सबसे बड़ा खत्रा इसरेल को सता रहा है पूरे इसरेल में परवाणो भम का सायरन बजने लगा है चाहे वो राजधानी तेल अवीग हो या फिर हाइफ़ या फिर कोई और इसरेली शहर इस वक्त हमास के रॉकेट से ज़ादा खौफ इरान की मिसाईल का है क्योंकि अब उसमें परवाणो भम भी फिट हो सकता है अमेरिका दावा कर रहा है कि इरान के पास अब इसरेल तक पहुंचने वाली मिसाईल भी है और उसमें लगाने के लिए एटम भम भी इरान के परमाणो ठेकाने को लेकर IAEA यानी अंतराश्विय परमाणो उर्जा एजेंसी की एक बहुत ही सीक्रेट रिपोर्ट ने इसरेल और अमेरिका को बहुत ज्यादा डरा दिया है IAEA की सीक्रेट रिपोर्ट में दावा किया क्या है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धित यूरेनियम एकठा कर लिया है अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इरान इससे 3 एटम बम बना सकता है इरान का यूरेनियम का स्टॉक 6 किलो 700 ग्राम से बढ़कर 128 किलो तक मोच गया है एक परमानो बम बनाने के लिए इरानियम का 90 प्रतिशत तक समवर्धिन करना जरूरी है और दावा किया जा रहा है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धिन कर लिया है हालाकि 90% तक संवर्धन करने और बम बनाने में उसे कई महीने लग सकते हैं यानि इरान अब परमाणू बम बनाने के बहुत करीब है ऐसे दावे इसरेल और अमेरिका लगातार करते रहें इसरेल ने हमेशा कहा है कि वो इरान को परमाणू बम नहीं बनाने देगा अमेरिका भी इरान के परमाणू कारिक्रम को लेकर इसरेल की हां में हां मिलाता आया है इस वक्त पूरा पश्यमेशिया बहुत बड़े युद्ध के बीच सो लग रहा है इरान से लेकर इसरेल और तुर्की से लेकर सौधिय अरब घाज़ा पट्टी में हो रही बंबारी में पूरे अरब वार्ल को बारूद के धेर पर बैठा दिया है अब पर्माणू बंब को लेकर इरान वाले खत्रे ने इसरेल और अमेरिका का डर्वाला मीटर रेड लेबल पर ले आया है इस कांटे पर एतना प्रेशर है कि ये कभी भी वर्ल्ल वार बनकर तूट सकता है क्योंकि इरान कह चुका है कि उसके पास ऐसी मिसाइल है जो लॉंच होने के 400 सेकंड के अंदर इसरेल पर जाकर तबाही मचा सकती है इरान अब हाइपरसोनिक मिसाइल तयार कर चुका है उसकी बलेस्टिक मिसाइल को इसरेल आरन डूम से नहीं गिरा सकता और इरान का दावा है कि इसरेल हो या फिर अमारिका का मिसाइल डिफेंस सेस्टम उसकी मिसाइल के खिलाफ कोई दीवार काम नहीं करेगी इस स्वक्त इरान के परमाणू कारेक्टरम को लेकर जो खबरें हैं उसे लेकर सबसे सीक्रेट परमाणू अट डे बर सब की नजरे हैं अभी इरान ने 6 स्पॉट पर नियोप्लियर रियक्टर लगाये हुए है लेकिन इन में से 2 एहम साइट है पहली जगह है नतांस और दूसरी जगह है फोड़ यहां है अंडरग्राउं नियोप्लियर साइट जहां इरान सबसे ज्यादा गुडवत्ता के यूरेनियम समवर्धन करता है ज्यादा बहतर क्वालिटी यानी बम बनाने के लिए बहतर यूरेनियम इरान के परवाणू प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटलाइट तजवीरें भी जारी हो चुकी है यह नतांस नियोप्लियर साइट की 2002 की तजवीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वहीं फोडो वाले नियोप्लियर साइट की पहली सैटलाइट तजवीर 2009 में सामने आई थे यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी काम आगे बढ़ाया है दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं यूरेनियम समवर्थित कर रहा है इरान के पास अभी एटम बम नहीं है यह बाग तो पुखता तौर पर अमेरिका भी मानता है लेकिन इसरेल के पास एटम बम है इससे कोई इंकार नहीं करता दावे के मताबिक आज की तारीख में इसरेल के शांत रेकिस्तान में नेगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है जहां ताखतवर हथियार बनाने का काम किया जाता है स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्च इंस्ट्यूट के मताबिक इसरेल के पास करीब 90 परमाणू बम है जो पूरे पश्चिम एशिया को पिखली हूई बेत में तबदील कर सकते हैं घाजा में बंबारी के तौरा इसरेल के मंकिर परमाणू बम इस्तिमाल करने की भी सला थी जिसे बाद में नेतन्याहो ने खारिश कर दिया लेकिन इसी बयान से साफ हो जाता है कि इसरेल जिस बम को छुपाने की कुशिश कर रहा है वो भी दुनिया के लिए बड़ी तबाही की बज़ा बन सकता है और अबीरान के परमाणू का रिकम को लेकर ये दुश्मनी और हतरनाफ हो जाती है एए इसरेल इसरे बिए आप आप ओआ मास नुक्लर बॉम्बा वर व कि बून लाओ तेहित आप एए ये इसरें एक बस्दीजिया बड़ी है आप एकि एदियन कार नुक्लर पूल्बाँ एसरेई के सबसे बड़े दुश्मने दून एक दूसरे को मिटानी कि धम किया देते है इस्राइल को लेकर इगान बहुत आक्रामक रहा है और उसे नक्षे से मिताने की बात भी करता रहा है यही हाल इस्राइल का है जिसके निताओं ने भी पर्मानों थंकियां देनी शुरू कर दी है घाजा में युद्ध के बीच अब वर्ल वार का खत्रा लगातार बना हुआ है जिसमें इस्राइल और इरान दो बड़े कैम्प मनकर उभग सकते हैं वैसे रूस और योक्रेम की युद्ध की वज़े से इरान की ताकत का डंका पूरी दुनिया में पहले ही बच चुका है इरान अब अपनी इसी ताकत को दिखा कर अमरिका और इस्राइल दोनों को चैलेंज कर रहा है हनकि इस्राइल से पहले उसने अमरिका की फौजी अड़ों को अपने टार्केट पर ले लिया है इरान के आज पास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है। अमेरिका के तीन अट्टे हैं और यहां उसके 5,000 सैनिक तैनाथ हैं। गतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी वीस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं। यह वो देश हैं जहां से एरान बहुत ज्यादा करीब है। यही वज़े है कि इरान अब अमेरिका को इस इलाके में बरदाश्ट नहीं करना चाहता है। क्योंकि उसे लगता है कि अमेरिका इनी अट्टों से उस पर नसर रखता है। और यही से वो कभी भी इरान के नियोक्लियर अट्टों पर हमला कर सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि घाड़ी देशों में अमेरिका के जितने भी अट्टे हैं, वहाँ उसके बहुत ही खतरना कथियार तैनात रहते हैं। यहाँ अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनात हैं और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ फाइटर भी अमेरिका यहाँ तैनात करता रहता है। इसमें इरान के लिए सबसे बड़ा खत्रा है कतर का अल-उदैद एयर बेस, जो पूरे पश्ची मेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है। यहाँ अमेरिका के अलावा प्रेटन के रोयल एर फोर्स भी तैनात है। दूनों देशों के यहाँ करीब डेड़ सो फाइटर जेट और बाकी विमान और भून तैनात रहते हैं। यहीं से अमेरिका पूरे पश्ची मेशिया पर नज़र रखता है। यही वज़े है कि इरान ने अब अमेरिका को वानिंग देनी शुरू कर दी है। और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता। इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है। फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका ह यहां इरान का खास दबदबा रहता है। अमेरिका के नौ सेना यहां तैनात रहती है। लेकिन इरान पर नजरे रखना और किसी भी वक्त योद्ध के लिए तैयार रहना उसके लिए जरूरी हो गया है।